नमस्कार, akib sheohar news update में आपका स्वागत है। इस समय की तस्वीर आप देख सकते हैं। इस समय हम उस जगह खड़े हुए हैं कि आज सुबह जैसे कि आपने देखा होगा कि जोरदार बारिश हो रही थी और वज्रपात भी हो रहा था। जी हाँ, हम आपको बता दें कि अभी हम लोग मेसौढ़ा वार्ड नंबर ग्यारह में खड़े हुए हैं और यहाँ की तस्वीर देख सकते हैं। एक मकान पर हम लोग खड़े हुए हैं जहाँ पर वज्रपात से कुछ क्षति हुई है, मगर हम आपको ये बता दें कि परिवार के लोगों की क्षति नहीं हुई है। हम परिवार के लोग से बात करेंगे क्या हुआ है, मगर कहा जा रहा है कि वज्रपात होने से या ठनका कह लीजिए या वज्रपात कर लीजिए, ठनका हल्के हल्का सा मकान पर गिरा था, मगर एक अ, सोलर लगा हुआ है, उसे एक मापयंत्र लोहा के जैसा है, वहाँ की भी तस्वीर हम आपको दिखाएंगे, अ, तांबा का है, उसी के जरिए कुछ न कुछ रुका हुआ है, मगर वज्रपात का असर मकान पर हुआ है और मकान कहीं ना कहीं कुछ हिला भी है। तो पहले हम यहाँ की तस्वीर आपको दिखा दें, चारों तरफ की तस्वीर, कि आज सुबह से ही लगातार काफ़ी बारिश हो रही थी और बारिश को लेकर कहीं ना कहीं वज्रपात हुआ था, ठनका ठनक रहा था, जैसा कि आप लोगों ने भी देखा है। तो मकान के जो, जो सदस्य, मकान मालिक है, जो यहाँ परिवार के सदस्य है, हम उनसे बात करेंगे। वज्रपात का हल्का सा असर, आ, यहाँ देखने को, अ, मिला है। यहाँ की ऊपर की भी तस्वीर आप देख सकते हैं, ये ऊपर वाला हिस्सा है और ये तीन महला मकान है और यहाँ की भी तस्वीर दिखाएंगे। ऊपर से भी कुछ डैमेज हुआ है, कुछ मकान में दरार आ चुका है और नीचे की तस्वीर, वहाँ की तस्वीर आप देख सकते हैं जहाँ सोलर प्लेट लगा हुआ है, वहाँ भी कुछ ना कुछ नुकसान हुआ है। पहले हम परिवार वाले से बात करते हैं कि क्या हुआ था। मुखिया जी कहा जाए?
हाँ, आज सुबह लगभग पाँच छः बजे के बीच में बारिश की शुरुआत हुई। उस समय वज्रपात शुरू हुआ। वज्रपात इतना भयानक था कि लग रहा था कि दरवाजे पर कोई बम्बार्डिंग हो रहा हो। इसी क्रम में रतनपुर के वार्ड नंबर ग्यारह में श्री राम जन्म तिवारी जी के घर पर दो मंजिल के ऊपर एक छोटा गुंबद है तीन मंजिल का, उसी पर वज्रपात हुआ। इतना भयंकर वेव था। हैं, उनके घर पर एक सोलर सिस्टम लगा हुआ है ब्रेडा का, उसमें तड़ित चालक यंत्र जुड़ा हुआ है जो ज़मीन से संपर्क है, उसी के माध्यम से बहुत बचाव हुआ है। फिर भी इनका बहुत ज़्यादा क्षति है। घर के बिजली का पूरा कनेक्शन, यहाँ तक कि उसमें चिन्नी मिट्टी का जो बड़ा सा मजबूत ये रहता है, अ, क्या कहते हैं उसको, फ्यूज, ये सब इंडिकेटर सब जल गया। टीवी वगैरह फ्रिज उरिज जितना है सब डैमेज, इलेक्ट्रॉनिक्स सामान बहुत डैमेज हो गया।
कार भी जल
<clears throat> संजोग से इनके छोटे भाई बगल के घर में, दो तीन घर में इसका प्रवाह हुआ है, इसके विद्युत का प्रवाह दो तीन घर में हुआ है वज्रपात का। तो बगल के घर में इनके छोटे भाई टहल रहे थे बरामदा में, उनका ग्रिल खुला हुआ था। सामने से जो ऑब्जर्व किया है ज़मीन में, उससे जो धुआं उठा है, तो वो और उसमें जो महक था, उसका जो सुगंध था, वो लग रहा था कि बारूद फटा हो, है ना, उस तरह से। और अंदर तक लगभग पच्चीस तीस फीट अंदर, अंदर के रूप दीवार तक बहुत बड़ा आग का ज्वालामुखी जो है अंदर गया। और सन ऊपर वाले की बहुत बड़ी कृपा थी जो किसी को कुछ हताहत नहीं हुआ, सामान बहुत ज़्यादा डैमेज हुआ, जल गया, ये हुआ, यही तो है। आज
चलिए ठीक है, धन्यवाद। तो सामने की तस्वीर आप देख रहे हैं, वही सामने सोलर प्लेट लगा हुआ है और ख़ास करके वहीं से ज़्यादा कंपन उठी थी।
वही छड़ काम किया है जो उस पर लोहा हुआ है, वो सीधा रहता है।
उस पर जो छड़ है वो वही काम किया।
हम्म,
छड़ को पकड़वा दे एक आदमी के हाथ में क्या।
छरा रहा है ठीक से नहीं बुझा रहा, पकड़वा देते हैं हाथ।
छोड़वा तो नहीं बुझा रहा है इसमें,
बाबू ए बुआ छरवा पकड़ो तो वहाँ जाके छड़ देना उसके ऊपर पकड़ो, फोटो आ जाएगा उसके वीडियो में।
वहाँ पे जाइए तो थोड़ा सा। ऊपर की गुंबद की तस्वीर आप देख सकते हैं। गुंबद के पास बस थोड़ी सी ही नीचे हम जूम करके आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं। वहाँ देख सकते हैं इसी पर ठनका का असर हुआ है और कहीं ना कहीं मकान में दरार आ चुका है। आप ऊपर की नीचे की तरफ ले चलेंगे, इधर सोलर प्लेट लगा हुआ है और कहीं ना कहीं ठनका गिरने की वजह से सोलर प्लेट सारी जल चुकी है। और जैसा कि आप तस्वीरों के माध्यम से जैसा देख ही सकते हैं।